पार्त, सदेव संदे करने वाले व्यक्ति के लिए परसंता ना इस लोक में है, ना ही कहीं और क्रोध से भ्रह्म पैदा होता है, भ्रह्म से बुद्धी व्यर्ख हो जाता है जब बुद्धी व्यर्ख होती है, तब तर्क नस्थ हो जाता है जब तर्क नस्थ होता है तब व्यक्ति का बतन हो जाता है ज्यानी व्यक्ति ज्यान और क्रम को एक रूप में देखता है वही सही माइने में देखता है जो मन को नियंतित नहीं करते उनके लिए वह शत्रू के समान कारे करता है ए पार्थ अपने अनिवारे कारे करो क्योंकि वास्तव में कारे करना निश्क्रियता से बहतर है पार्थ आतम ग्यान की तलवार से काट कर अपने हिर्दे से अग्यान के संदे को अलग कर दो अनुशाशित रहो और उठो मनुष्य अपने विश्वास से निर्मित होता है जो वो विश्वास करता है वैसा वो बन जाता है हे पार्थ नर्ग के तीन दुआर है वासना क्रोध और लालच हे पार्थ मन अशांत है और उसे नियंतित करना का ठिन है लेकिन अभ्यास से इसे वश्मे किया जा सकता है हे पार्थ लोग आपके अपमान के बारे में हमेशा बात करेंगे सम्मानित व्यक्ति के लिए अपमान मिर्तु सभी बत्तर है परबुद व्यक्ति के लिए गंद की का धेर, पत्तर और सोना सभी समान है हे पार्थ निर्मान केवल पहले से मौझूद चीजों का परेक्षन हैं, हे पार्थ व्यक्ति जो चाहे बन सकता है यदि वह विश्वास के साथ इच्छिद वस्तु पर लगातार चिंतन करें, उसे मड डरो, जो वास्तविक नहीं है, ना कभी था, ना कभी होगा, जो वास्त के अनुसार होता है, गर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और लाइक करो,